हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी एंड हेल्दी नाश्ते की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे हम बनाएंगे पालक और आलू और गेहूं के आटे से। और ये इतना ज़्यादा स्वादिष्ट होगा कि बच्चों से लेकर बड़ों तक सबको पसंद आएगी ये रेसिपी। तो वीडियो के एंड तक ज़रूर देखिएगा, पसंद आए तो लाइक और शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं बना रही हूँ गेहूँ के आटे और पालक की रोल टिक्की। उसके लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम पालक को अच्छे से साफ़ करके इसको मैंने 2-3 बार करके अच्छे से वॉश कर लिया है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने लिया है मिक्सिंग बॉल, इसमें हम सारे पालक को ऐड कर देंगे और इसके बाद हम इसके ऊपर डालेंगे बॉइलिंग वाटर। आप चाहे तो पालक को स्टीम कर सकते हैं, लेकिन स्टीम करने से ना इसके बहुत सारे पोषक तत्व ख़त्म हो जाते हैं, इसलिए हम इसको स्टीम नहीं करेंगे। इसके ऊपर हम बॉइलिंग वाटर डाल लेंगे और इसके बाद हम इसको अच्छे से डिप कर देंगे। थोड़ी ही देर में पालक के पत्ते बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएंगे और ये 50% तक कुक भी हो जाते हैं। तो इसको हम अच्छे से डिप कर देंगे पानी में और आप देख सकते हैं पालक के पत्ते अभी से ही सॉफ्ट होने लगे हैं। इसको ढककर हम 5 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। तो पालक को रखे हुए करीब 5 मिनट हो गए हैं। आप देख सकते हैं पालक के पत्ते बिल्कुल सॉफ्ट हो गए हैं, देखिए। तो अब हम इसको ग्राइंड करेंगे। तो इसमें पानी से निकाल कर इस तरीके से सीधा हम मिक्सर जार में डालेंगे। और पालक के पत्तों को ग्राइंड करते टाइम ये ध्यान रखिएगा कि पालक के पत्ते बहुत ज़्यादा गर्म नहीं हो। गरम गरम हमें किसी भी चीज़ को ग्राइंड नहीं करना चाहिए, इसे हमें हल्का सा ठंडा करके ही ग्राइंड करना है। और इसे हम बिना पानी डाले ऐसे ही ग्राइंड कर लेंगे। और ये देखिए मैंने पालक के पत्तों को ग्राइंड कर लिया है। तो इसको भी हम रखते हैं साइड में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने लिया एक मिक्सिंग बाउल, इसमें हम ऐड कर देंगे 1.5 कप के लगभग में गेहूँ के आटा। 200 ग्राम के लगभग में आटा हो गए। इसमें हम ऐड कर देंगे नमक स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर एक चौथाई छोटी चम्मच नमक का इस्तेमाल किया है। एक चौथाई छोटी चम्मच अजवाइन डाल देंगे। 1 चम्मच हम इसमें ऐड कर देंगे घी। आप घी की जगह पर ऑयल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सभी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स कर देना है और इसके बाद हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके पालक का प्यूरी डालेंगे और इसका हम सॉफ्ट सा डो लगाकर तैयार कर लेंगे। तो पालक की प्यूरी हमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करना है ताकि आटा बहुत ज़्यादा सॉफ्ट ना हो और इसका हमें डो लगाकर तैयार कर लेना है। और ये देखिए मैंने डो लगाकर तैयार कर लिया है और सारा पालक का प्यूरी यूज हो गया है और इसके अलावा मैंने एक चौथाई कप पानी भी डाला है। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे थोड़ा सा घी, यानी कि एक चौथाई छोटी चम्मच लगभग में। और इसके बाद हम डो को अच्छे से चिकना कर लेंगे और इसके बाद हम इसको ढक कर करीब 10 मिनट के लिए छोड़ेंगे रेस्ट पे। जब तक डो हमारा रेस्ट करेगा इतने में हम स्टफिंग बनाकर तैयार कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने लिया है 200 ग्राम आलू और आलू को उबाल कर मैंने इसे ग्रेट कर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ के प्याज और प्याज को मैंने बिल्कुल बारीक चॉप कर लिया है। इसके साथ ही हम इसमें ऐड कर देंगे 2-3 कटी हुई हरी मिर्ची। नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार। मैंने यहाँ पर आधा छोटी चम्मच नमक का इस्तेमाल किया, आधा छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्ची, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, आधा छोटी चम्मच भुने हुए जीरे का पाउडर, बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल देंगे 25 ग्राम के लगभग में। और इसके बाद हम सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये बहुत ही जल्दी स्वादिष्ट स्टफिंग बनकर तैयार है। तो स्टफिंग को भी हम रखते हैं साइड में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में।
तो डो को भी रखे हुए करीब दस मिनट हो गए हैं और डो हमारा अच्छे से सेट हो गया है। तो इसको हम एक दो बार करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद हम इसे लोइयों में डिवाइड कर लेंगे। तो मैंने इसे दो लोई में डिवाइड किया है। अब हम एक एक लोई उठाते जाएंगे, उसको अपने हाथों से अच्छे से चिकना कर लेंगे और इसके बाद इसको इस तरीके से करके हल्का सा फ्लैट कर देंगे। ये देखिए। और इसके बाद इसको हम सूखे आटे से डस्ट कर लेंगे और इसके बाद हम इसको बेलेंगे और इसे हमें पतली सी बड़ी सी चपाती बेलकर तैयार कर लेना है। बहुत ज़्यादा पतली नहीं करेंगे, वो रोटी की मोटाई से थोड़ा सा ज़्यादा ही रहेगा। और ये देखिए मैंने बड़ी सी चपाती बेलकर तैयार कर लिया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा सा पानी लगा देंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं लगाना, बस हल्का सा पानी लगाना है। ये देखिए। और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा तिल छिड़क देंगे। तिल छिड़कने से नाश्ता हमारा स्वादिष्ट भी बनेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो एक चम्मच के लगभग में इसके ऊपर तिल छिड़क दीजिए इस तरीके से और इसके बाद इसको अपने हाथों से अच्छे से स्प्रेड कर दीजिए। ये देखिए पानी लगाने से तिल अच्छे से चिपक जाता है। और इसके बाद इसके ऊपर हम एक दो बार इस तरीके से बेलन चला देंगे ताकि तिल इसमें अच्छे से चिपक जाए और तेल में बिल्कुल भी ना बिखरे। और इसके बाद हम इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा आटा छिड़क देंगे इस तरीके से और इसको अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। और इसके बाद हम चपाती को सावधानी से पलट देंगे। ये देखिए, ताकि तिल वाला जो सतह है वो ऊपर की रहे और ये अंदर हो जाए। और इसके बाद मैं इसके ऊपर लगा रही हूँ एक चम्मच के लगभग टोमेटो केचप। आप यहाँ पर टोमेटो केचप की जगह पिज़्ज़ा सॉस लगा सकते हैं, फिर ग्रीन चटनी लगा सकते हैं। लेकिन यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मैं सजेस्ट करूँगी कि टोमेटो केचप ही लगाएँ। और इसके बाद हम इसके ऊपर स्टफिंग लगाएंगे जो हमने तैयार किया है और पूरी चपाती के ऊपर हमें अच्छे से स्प्रेड कर देना है। और स्टफिंग की हमें मोटी सी लेयर लगाना है, बहुत ज़्यादा पतली लेयर नहीं लगाएंगे ताकि स्टफिंग के अच्छे से स्वाद आए। और इसके बाद इसके ऊपर हम चीज़ डाल देंगे। इसमें चीज़ डालना ऑप्शनल है, आप चीज़ की जगह पनीर इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर 25 ग्राम के लगभग में चीज़ को ग्रेट करके लिया है। आप बिना चीज़ को भी इस नाश्ते को बनाकर तैयार कर सकते हैं, लेकिन चीज़ का टेस्ट बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो यदि आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो चीज़ डालेंगे तो उनको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और अब हम इसको अच्छे से फोल्ड कर देंगे। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा प्रेस करते हुए फोल्ड करना है ताकि थोड़ा सा टाइटली रोल हो। ये देखिए इस तरीके से पूरी चपाती को हमें अच्छे से रोल कर लेना है और लास्ट में लाकर हल्का सा प्रेस कर देना है। और इसके बाद इसको हल्का सा प्रेस करते हुए इस तरीके से रोल कर देंगे। ये देखिए, और इसको मैंने अच्छे से टाइट करके रोल कर दिया है। और इसके बाद हम इसको कट करेंगे। तो पहले किनारे से कट करके हटा देते हैं थोड़ा सा और इसके बाद एक इंच की मोटाई में इसको हमें इस तरीके से कट कर लेना है। ये देखिए। और इसके बाद हमें क्या करना है, एक एक जो पीसेस है उसको उठाते जाएंगे और इसके बाद उसको अपने हाथों में हथेलियों के बीच रख कर इस तरीके से हल्का सा प्रेस करके टिक्की का शेप दे देंगे। ये देखिए। और बाकी के सारे नाश्ते को हम सेम तरीके से बनाकर तैयार कर लेंगे। इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं, सुबह शाम की भूख में कहीं भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये देखिए।
और ये लीजिए सेम तरीके से मैंने सारे रोल टिक्की बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम चलते हैं इसको फ्राई करने के प्रोसेस में। इसको फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पर लिया पैन। इसमें हम तेल डाल देंगे तीन से चार चम्मच के लगभग में। आप इसको डीप फ्राई करना चाहें तो डीप फ्राई कर सकते हैं, मैं इसको सेलो फ्राई कर रही हूँ। तो तेल को हमें पैन में अच्छे से स्प्रेड कर देना है, फ्लेम हमें मीडियम रखना है और एक एक करके हम रोल टिक्की इसमें डाल देंगे जितना कि एक बार में पैन में आ जाए। और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर ही उलट पुलट करते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लेना है। इसे फ्राई होने में करीब चार से पाँच मिनट लग जाएँगे। एक तरफ से जब फ्राई हो जाए इसके बाद इसको आप सावधानी से पलट दीजिए और दोनों तरफ से उलट पुलट करते हुए अच्छे से क्रिस्पी होने तक फ्राई कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, इसे फ्राई करते हुए करीब पाँच से छः मिनट हो गए। आप देख सकते हैं सारे रोल टिक्की बिल्कुल क्रिस्पी हो गए हैं। मैं आपको पास से दिखाती हूँ। आप देख सकते हैं कितना प्यारा कलर आया है। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी स्नैक्स बनकर तैयार हुआ है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट भी है। बच्चे तो इसे खुश होकर खा लेंगे, जो हमने चीज़ डाला है, केचप डाला उसकी वजह से। इसको अभी हम निकाल लेते हैं और बाकी बचे हुए रोल टिक्की को सेम तरीके से फ्राई करके तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए गर्मा गर्म पालक और गेहूं के आटे का नाश्ता बनकर तैयार है। इसे आप टोमेटो केचप के साथ, हरी चटनी के साथ इंजॉय करें। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट एंड बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनकर तैयार हुआ। आप देख सकते हैं इसके अंदर का टेक्सचर देखने से ये कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है। ये देखिए, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और इसे ट्राई करने के बाद आप मुझे कमेंट में ज़रूर बताएँ आपको ये रेसिपी कैसी लगी। यदि आपको मेरी आज की ये रेसिपी, ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching. एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ एक नई वीडियो में।